नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Smart Guide में। दोस्तों, आप सभी अपने फ़ोन में internet का यूज़ ज़रूर करते होंगे। ऐसे में दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके internet की चार ऐसी ज़बरदस्त tricks के बारे में बताएंगे जिन्हें जानने के बाद दोस्तों आप चौंक जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जब भी इन tricks का यूज़ करेंगे, उसके बाद अपने internet को चलाएंगे, internet यूज़ करेंगे, उसके बाद दोस्तों आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आप 100% कमेंट बॉक्स में आकर खुद से कमेंट करेंगे कि भाई मुझे इस ट्रिक के बारे में तो काफ़ी पहले से पता होना चाहिए था। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तीन चार मिनट की वीडियो होने वाली है। इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से ध्यान से एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों जो चौथे नंबर पर हम आपको ट्रिक बताएंगे वो ट्रिक तो इतनी ज़्यादा वीआईपी है कि वो दोस्तों आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले यहाँ पर आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो कर दीजिए लाइक, उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना है और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको लिख देना है नाइस internet ट्रिक और सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि आज जो मैं आपको आपके internet की चार ट्रिक बताने जा रहा हूं, ये चारों ट्रिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी हैं और इन्हें जानकर आप चौंक जाएंगे। और दोस्तों चौथे नंबर की ट्रिक तो आपको ज़रूर देख के जाना है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं internet की अपनी पहली ट्रिक की। दोस्तों आप जब भी अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन पैनल ओपन करते हैं तो यहाँ पर internet से रिलेटेड आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, एक आपको मोबाइल डाटा का, एक wi-fi का और एक mobile Hotspot का। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ट्रिक करने के लिए आपको अपनी wi-fi पर इस तरह से दबा के रखना है। अब जब आप जब दबा कर रखेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट दिखाई देगी, तो ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एडवांस्ड में चले जाना है। अब दोस्तों आप जब एडवांस्ड पे जाएंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगी Hotspot 2.0 की। तो यहाँ पर आपको इसे हमेशा अपने फ़ोन में ऑन करके रखना है। अब दोस्तों इसके ऑन करने से फ़ायदा क्या होगा, मान लीजिए दोस्तों कहीं पर किसी के यहाँ Hotspot लगा आपके घर में, पड़ोसी के हैं, बगल में किसी के हैं कहीं पर, और उसका आपको पासवर्ड नहीं मालूम है और आप किसी से पासवर्ड मांगते हैं, आपके फ्रेंड के यहाँ लगा, तो जाहिर सी बात है आप जल्दी कोई अपने wi-Fi का पासवर्ड नहीं देता है। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि चलो भाई मुझे पासवर्ड मत बताओ, मेरे फ़ोन में एक बार डाल दो, बहुत ज़रूरी है, मुझे कुछ काम करना है, तो वो खुद से पासवर्ड डाल देगा। लेकिन जैसे ही वो पासवर्ड डालेगा तो अब चूँकि उसे भी लगेगा कि मैं उसे उसे चूँकि उसे भी लगेगा कि उसने आपको पासवर्ड बताया तो है नहीं और वो पासवर्ड डाल देगा और आपका कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन फिर जब भी कभी दोस्तों अगर आप इस सेटिंग को ऑन करके रखेंगे और उसकी Wi-Fi से कनेक्ट करेंगे तो आपको फ्यूचर में उस Wi-Fi से के पासवर्ड की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका ऑटोमेटिकली जो है Hotspot वो Wi-Fi से कनेक्ट हो जाएगा बिना पासवर्ड के, क्योंकि एक बार वो पासवर्ड डाल देगा। दोस्तों काफ़ी कमाल की फीचर है दोस्तों, अगर आप दोबारा कभी उस Wi-Fi को यूज़ करते हैं, करना चाहते हैं तो आपको अपने दोस्त से या किसी से उस पासवर्ड को मांगने की ज़रूरत नहीं है, आपका Wi-Fi जो है ऑटोमेटिकली ही कनेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये पहले ट्रिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है। अब दोस्तों बात करते हैं internet की अपनी सेकेंड ट्रिक की। दोस्तों सेकेंड ट्रिक करने के लिए आपको यहीं पर ऊपर चले आना है और ऊपर आपको एक सेटिंग मिल जाएगी टर्न ऑन Wi-Fi ऑटोमेटिकली। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस सेटिंग को भी अपने फ़ोन में ऑन करके रखना है। अब दोस्तों इसका काम क्या है और किस तरह से ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मान लीजिए दोस्तों आप कहीं पर जाकर Wi-Fi का यूज़ ज़्यादा करते हैं, फिर चाहे वो आपका बस स्टेशन हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, या कहीं पर आप के Wi-Fi लगा है वहाँ पर जाकर आप बैठकर Wi-Fi यूज़ करते हैं। तो अगर आपने इस सेटिंग को ऑन कर लिया तो दोस्तों आप क्या होता है, जब भी वहाँ पर जाते हैं तो अपने फ़ोन में यहाँ पर जाते हैं, अपनी Wi-Fi ओपन करते हैं, ऑन करते हैं, फिर कनेक्ट करते हैं, तो ये सारा प्रोसेस करते हैं। लेकिन अगर ये सेटिंग ऑन है तो आप जहाँ जाकर ज़्यादा Wi-Fi यूज़ करते हैं वहाँ पर आपकी ऑटोमेटिकली जैसे ही वहाँ पर आप उस रेंज में जाएंगे उस Wi-Fi की, तो आपकी Wi-Fi ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी और आपका फ़ोन खुद से कनेक्ट हो जाएगा, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ turn on WiFi automatically when you are in place you use it frequently and turn it off elsewhere. और आप जैसे ही वहाँ से जाएंगे तो आपका Wi-Fi जो है फिर से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, अपने आप ही बंद हो जाएगा। दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त ट्रिक है। अब दोस्तों इन दो tricks के बाद अब बात करते हैं तीसरी ट्रिक की, जो internet की आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है। और दोस्तों तीसरी ट्रिक की मदद से आप बड़ी आसानी से पता लगा सकते हैं। दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम अगर अपने घर में कमरे में होते हैं तो internet अच्छा चल रहा होता है, या फिर घर से बाहर जाते हैं तो internet की स्पीड कम हो जाती है। तो अगर आप पता करना चाहते हैं कि घर में हमारे किस जगह पर internet की स्पीड सबसे अच्छी है तो आप बड़ी आसानी से अपने फ़ोन से पता लगा सकते हैं और आपका फ़ोन ही आपको बता देगा कि आपके घर में किस जगह पर आपको सबसे अच्छी internet स्पीड मिल रही है। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के लिए आपको यहाँ पर सर्च बार में दिखाई देगा, तो यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है सिम कार्ड, इस तरीके से सिम कार्ड स्टेटस। तो आप जैसे सिम कार्ड यहाँ पर लिखेंगे, सिम कार्ड स्टेटस की सेटिंग आ जाएगी। तो इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर ऊपर आपको सिम कार्ड स्टेटस पर टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं आपको सिग्नल स्ट्रेंथ मिल जाएंगी, जो कि हमारे फ़ोन में minus ninety eight D B M है। अब दोस्तों ये सिग्नल स्ट्रेंथ अगर आपके फ़ोन में जहां पर 100 से कम होने चाहिए। जिस जगह पर 100 से कम है तो वहां पर आप समझिए कि आपके internet की स्पीड काफ़ी अच्छी है। और अगर ये माइनस हंड्रेड है या माइनस हंड्रेड एंड टू है, माइनस हंड्रेड एंड फाइव है, हंड्रेड एंड सेवन है, तो मतलब आपकी internet ख़राब है। कुल मिलाकर आपका ये, ये डी बी एम है ये माइनस हंड्रेड से नीचे होना चाहिए। और इस तरीके से आप दोस्तों चेक कर सकते हैं कि आपकी internet की जो सिग्नल स्ट्रेंथ है वो कैसी है और किस जगह पर आपको अच्छे internet मिलते हैं। दोस्तों ये तीसरी ट्रिक भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी हो सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं internet की चौथी ट्रिक की, जिसके बारे में मैंने आपसे बताया था कि इस ट्रिक की मदद से आप अपनी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों कई बार क्या होता है कि आपका internet काफ़ी स्लो हो जाता है, आपको स्लो internet का प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो अब जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस ट्रिक की मदद से एक क्लिक में आप बिल्कुल फाइव जी जैसे internet की स्पीड प्राप्त करेंगे और दोस्तों आपकी internet की स्पीड कभी भी स्लो नहीं होगी। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको कनेक्शन में आना है। कनेक्शन में आएंगे तो आपको mobile नेटवर्क में जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम की सेटिंग मिल जाएगी, यहाँ पर आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको दो सेटिंग दिखाई दे रही है, जियो फोर जी और फाइव जी बीटा। अब दोस्तों मैं जियो का सिम यूज कर रहा हूं, अगर आप वोडाफोन यूज़ कर रहे हैं, एयरटेल यूज़ कर रहे हैं तो आपका वो आ जाएगा जिस भी ब्रांड का सिम यूज़ कर रहे हैं, तो आपको उस पर से कर हटा के आपको फाइव जी बीटा पर कर देना है और यहाँ पर आप आपके नेटवर्क जो है वो चेंज हो जाएंगे। बस दोस्तों इतना कर लेना, उसके बाद आप देखेंगे कि आपकी internet की स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। दोस्तों यही था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।